आप सबका बेहद स्वागत है मेरे इस चैनल पे जिसका नाम है मर्ज़ी से VLOGGER. और आज हम आए हैं पुराने लखनऊ की तरफ। सामने आप देख सकते हैं RUMI DARWAZA. ये RUMI DARWAZA नवाब आसफ़ुद्दौला ने बनवाया था 1784 में। 60 फीट टॉल ये दरवाज़ा आपको मिलेगा टीले वाली मस्जिद और बड़ा इमामबाड़ा के पास। लेफ़्ट साइड में मेरे बड़ा इमामबाड़ा है और हम इसके अंदर से जाते हुए आज विज़िट करते हैं CLOCK TOWER. एक टाइम पे एरिया लाइट्स के साथ इतना चकाचौंध रहता था, ये दरवाज़ा RUMI DARWAZA बिल्कुल ही चकाचौंध रहता था। अभी लाइट्स नहीं जलती हैं इस पर, लेकिन फिर भी मैंने ये इवनिंग वीडियो इसलिए शूट किया ताकि जितनी भी पॉसिबल लाइट्स हों, देखते हैं इवनिंग में कैसा एटमॉस्फेयर रहता है। बड़ी सारी आपको वीडियोस देखने को मिलेंगी जिसमें आपको पूरा दिन का व्यू रहेगा, लेकिन नाइट का व्यू नहीं था, तो मैंने नाइट का व्यू ऐड करने का सोचा। तो चलते हैं अंदर। आपके राइट साइड पे आ गया है CLOCK TOWER और CLOCK TOWER में वॉक करते हैं, आगे देखते हैं कि अंदर है क्या क्या। तो लो जी बादशाह, हम आ गए हैं CLOCK TOWER और आसपास जो है भूल भुलैया, इमामबाड़ा, इसकी भी वीडियो मैं जल्दी ही बनाता हूँ, वो भी आपके लिए मैं लेके आऊँगा। तब तक हम इस जगह का एक टूर लेते हैं। यहाँ उतरते ही आपको फील आने लग जाएगा सेवेंटी हंड्रेड्स का, सेवनटीन हंड्रेड्स का और एटीन हंड्रेड्स का, क्योंकि इस तरह की जो साइट के जो मॉन्यूमेंट्स रहते हैं वो यहाँ पे अभी भी हैं और अच्छे से प्रिजर्व्ड हैं। थोड़ा बहुत ऊपर इनके पॉलिशिंग वगैरह उतर गई है, बट फिर भी ये जो सीधा हम गेट रूमी दरवाजे के अंदर से आए हैं, बिल्कुल सीधा उसी के बीच में ही है। ये करीब 400 मीटर आगे आके है और उस कॉर्नर पे बिल्कुल स्ट्रेट पे वहाँ पे दरवाजे आपको दिख रहे होंगे, बिल्कुल रूमी दरवाजे जैसे ही दरवाजे हैं। तो ये from one gate to another gate बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, उसी के राइट साइड का एरिया CLOCK TOWER का है। आइए अंदर देखते हैं। ये सामने आपको CLOCK TOWER दिख रहा है। हाँ भाई, वीडियो बना रहे हैं, वीडियो। <laughs> बच्चा पूछ रहा है वीडियो बना रहे हो, वीडियो। ये सामने देखिए CLOCK TOWER, बिल्कुल स्ट्रेट आप उतरेंगे, CLOCK TOWER आपके लिए सामने दिख रहा है। और ओके, तो यहाँ पे कुछ सुरक्षा के लिए पुलिस तैनात है। आ, वैसे आप सीधा वॉक करेंगे सीधा CLOCK TOWER तक पहुँच जाएंगे, बट अभी हम घूम के चलते हैं, घूम के चलते हैं, देखते हैं पार्क के थ्रू चलते हैं, क्यों पुलिस लगी है, क्या है क्या नहीं है, आगे चल के पता करते हैं। तो पार्क के साइड से हम आ, चलते चले आए हैं और ये CLOCK TOWER आप देख सकते हैं। तो इस CLOCK TOWER के बारे में आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। 1881 में बनी ये clock tower hussainabad clock tower के नाम से भी मशहूर है, हुसैनाबाद एरिया है। और इसका जो पेंडुलम जो बनाया गया था वो 14 फीट का है पेंडुलम। और इसकी घड़ी का जो आप डायल देखेंगे वो 12 पेटल फ्लावर्स की तरह वो डायल चारों तरफ चारों कॉर्नर्स पे मौजूद है।
और ये आपको साइड व्यू दिख रहे हैं और ये आपको एक छोटी सी बालकनी टाइप की भी दी हुई है और आप देख सकते हैं जो डायल है उसका, वो डायल जो बना हुआ है वो पेटल शेप का है, ट्वेल्व पेटल फ्लावर की तरह दिखता है वो चारों कॉर्नर्स पे। तो ये clock tower, Hussainabad clock tower, Lucknow Ghantaghar नवाब नसीरुद्दीन हैदर ने बनवाया था 1881 में और ये एक टोकन था एक एक्नॉलेज करने के लिए, किसका वेलकम करने के लिए, सर जॉर्ज कूपर का, जो first lieutenant governor of United Province of Awadh थे। इसको बनाने में लागत आई थी 1.75 लैक्स की और 6 साल में ये कंस्ट्रक्ट हो गया था। तो बहुत क्लोज व्यू तो हम नहीं ले सकते क्योंकि पुलिस वालों ने मना किया बिल्कुल पास आने में, क्योंकि उनके टेंट्स वहाँ लगे हुए हैं। ये सामने का दरवाज़ा है, इसी से ऊपर जाते हैं अगर कोई मैकेनिकल फॉल्ट ठीक करना है या साफ़ सफाई है, इसी दरवाजे से एंट्री है। तो लो जी, मैं हैरान हो रहा था, मैं सोचा था कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव रीज़न है या पॉलिटिकल रीज़न है यहाँ पुलिस वालों को तैनात करने का, बट नहीं, कपल्स की पॉल्यूशन और पॉपुलेशन दोनों बढ़ रही थी इस एरिया में, उसको लेके गवर्नमेंट ने यहाँ पे तैनाती करवाई है। चलिए ये भी सही है। अच्छा, ये कैंटीन आ गई है, एक छोटी सी कैंटीन है, ये इमारत का ही हिस्सा है। और पैटीज़ खाइए, चाय पीजिए, कॉफ़ी पीजिए, ये रेट चार्ट है। और बाहर मैं देख रहा हूँ कि तंदूरी चाय का भी ऑप्शन अवेलेबल है, अगर कुछ लोगों को वो भी पसंद होती है तंदूरी चाय। ये देखिए, तो ये बिंदास बन रही है। और आगे ये छोटी शॉप्स हैं, कोई भी चीज़ आपको टॉफ़ी एंड ऑल ये सब चीज़ें लगी हुई हैं। आगे तो मार्केट थोड़ा बहुत स्टार्ट हो जाता है। इसके जस्ट बगल में पॉन्ड है, ये इस जगह का पॉन्ड आप देख रहे हैं। और सीढ़ियों के बीच में एक अच्छी सी बनावट, एक सिमेट्री की बनावट में ये पॉन्ड बना हुआ है। तो सामने आपको एक इमारत दिख रही है जिसका नाम है satkhanda imarat, और उस इमारत के बारे में हम वहीं चल के बात करते हैं और स्टेज से होके चलते हैं। आइए। तो ये जो पॉन्ड आप बगल में देख रहे हैं ये भी इस CLOCK TOWER के साथ का ही है और ये भी नवाब साहब ने ही बनवाया था। ये पूरा रास्ता स्टेयर्स का यहाँ से कवर करते हुए और बिल्कुल उस इमारत तक हमें चलना है। आइए चलते हैं।
तो लगभग हम पहुंच गए और मैं घूम के आपको दिखाता हूं कितना एरिया कवर किया हमने। वो सामने से हम CLOCK TOWER दिख रहा है, उधर से होते हुए इस रास्ते को पूरा कवर करते हुए, ये दिखने में शायद उतना क्लियर नहीं है, लेकिन इस समय पे क्लियर नहीं दिख रहा है, लेकिन है बहुत बड़ा <laughs> और बहुत अच्छे से जो है आपको थकान हो जाएगी अगर सीढ़ियाँ चढ़ने की आदत नहीं है तो। तो ये है SATKHANDA IMARAT। अभी आपको ये चार ही स्टोरी की दिख रही है, लेकिन ये बनाई जाने वाली थी सेवन स्टोरी। र्यूमर ये भी है कि जिन्होंने बनाया है इसको, उनके हिसाब से सेवन स्टोरी बननी चाहिए थी ताकि वो अपनी जितनी सल्तनत है, मतलब ये चौक की, चौक एरिया की, उस पर दूर तक नज़र रख सकें। तो हम जिस राजा की बात कर रहे हैं या रूलर की बात कर रहे हैं, उनका नाम था मोहम्मद अली शाह, जिनका रेन अठारह सौ सैंतीस से लेकर अठारह सौ बयालीस के बीच में था। और वो अपनी ओल्ड एज में पहुंच चुके थे जब ये बिल्डिंग बन रही थी, मतलब बनते बनते जो टाइम हो गया था, तो उसमें क्या था कि वो स्टेयर्स को ऊपर तक चढ़ नहीं पा रहे थे ओल्ड एज के कारण, तो उसे यहीं तक रोक दिया गया। बट प्लान सेवन स्टोरी का था, इसलिए इसे SATKHANDA IMARAT बोलते हैं। बट जो सबसे ज़्यादा मानने जाने वाली बात है वो ये कि नवाब साहब ने इसे अपनी बेटी की याद में बनाया था और नवाब साहब आ, इस दुनिया से रुखसत हो गए, वहीं पे ये काम रुक गया। बट अल्टीमेट बात यह है कि ये सेवन स्टोरी की होने वाली थी, इसलिए इसे SATKHANDA IMARAT बोला जाता है। तो ये आसपास आपको ब्यूटीफुल सा पार्क मिलेगा। अभी तो खैर रात है, शाम का वक्त है, I mean सर्दियों में तो खैर बड़ी जल्दी शाम रात में तब्दील हो जाती है। बट आप यहाँ पे आके जब घूमेंगे आपको ग्रीनरी का एहसास होगा। बहुत अच्छे से इन्होंने ग्रीनरी को मेंटेन किया है यहाँ पे। ये जो यहाँ गार्डनर हैं उनको सलाम है, उनकी क्रिएटिविटी को सलाम है। अलग-अलग तरह के मैं देख रहा हूँ जानवरों की कटिंग उन्होंने घास से करी हुई है, मतलब ये पौधों से करी हुई है। ये डायनासोर है, दूसरी तरफ दूसरे डायनासोर और दूसरे जानवरों को उन्होंने बनाया है। तो बहुत ही उनकी क्रिएटिविटी को सलाम है भाई, बहुत बढ़िया लग रहा है यहाँ पर। मुझे तो खैर वीडियो में नाइट का व्यू ऐड करना था, इवनिंग का व्यू ऐड करना था, इसलिए मैं यहाँ आया। बट यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा था लाइट्स और होंगी, बट लाइट उस तरह से है नहीं, इसलिए इस पार्क में आइए तो दिन में आइए। इस सामने मुझे एक ब्रिज दिख रहा है ये छोटे से पॉन्ड के ऊपर, इसको तो मैं ज़रूर चढ़ूंगा। ब्रिज से होके चलते हैं। अरे नहीं यार, आगे से बंद है, आगे से बंद है, चलो घूम के ही चलते हैं। खैर ये है SATKHANDA IMARAT। अब दूसरी तरफ चलते हैं, पार्क में देखते हैं और क्या-क्या मौजूद है। और ये जो लेफ्ट साइड पे एक इमारत आपको दिख रही है, ये है यहाँ की आर्ट गैलरी।
और ये यहाँ पे चार पांच पाम के ट्री लगे हैं, बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं जब चांदनी रात हो। बच्चे ले आइए, बच्चों के लिए कार वार भी मौजूद हैं, रिमोट कार्स, और हैं कुछ सात आठ की संख्या में, और घुमाने वाले भी हैं, और बहुत बड़ा एरिया है इसलिए बच्चों को मज़ा आने वाला है। आगे देखते हैं, ये कुछ अलग सा मुझे दिख रहा है, ये है क्या चीज़? अच्छा, ये यहाँ का एक कुआँ है पुराना, उसको साइड से ऐसे कवर कर दिया गया। सही है, ये भी सही बात है भाई, सिक्योर है, बच्चे भी खेल रहे हैं यहाँ पे। बट इसको कवर करने का तरीका बड़ा अच्छा है, मतलब थोड़ा आर्टिस्टिक तरह से कवर किया है। और ये बिल्कुल ही राइट साइड पे चले आएंगे तो ये है प्ले ग्राउंड जिसकी मैं बात कर रहा था। हर उम्र के बच्चे खेल रहे हैं यहाँ पे। सबसे इंटरेस्टिंग फीचर इस जगह का ये है प्लेग्राउंड का, कि ये जो एक तरह से ये माउंटेन क्लाइंबिंग या बैलेंसिंग या फिर जिस तरह से नहीं आर्मी के लिए ट्रेन किया जाता है, तो ये एक अलग सा एक ट्रैक दिया है, या फिर यूँ झूलते हुए क्रॉस करना है, बड़ा जिगजैगी सा है बट है बड़ा मस्त। मेरे लिए पता नहीं, मैं इस पे आ पाता नहीं आ पाता, इसलिए मैंने ट्राई नहीं किया। थोड़ा फ़नी हो जाता, पता नहीं स्लिप होता था बच्चों के लिए, पूरा दिन बन जाता बच्चों का। आ, मुझे मेरा वेट ले पाता नहीं ले पाता, लेकिन आ, मन तो मेरा भी बहुत किया। <laughs> बहुत अच्छा बना हुआ है, आप सबको आना चाहिए और इसको तो ज़रूर देखना चाहिए। ये मुझे नहीं लगता मैं इतना ज़्यादा बड़ा और इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मैंने कहीं बना देखा है, ये इसी पार्क में मैंने देखा है। और बच्चों के लिए छोटे-छोटे खिलौने और ये आपको भेलपूरी मिल जाएगी। तो छोटा-मोटा जो स्नैक्स है जो एक पार्क में होना चाहिए वो मौजूद है यहाँ पे। और बस यहाँ से सामने का व्यू देखेंगे आप तो ये CLOCK TOWER पे हम आ गए पूरा गोल घूम के। ये पुलिस की तैनाती, वरना हम सीधे से आपको लेके चलते, लेकिन वहाँ मना किया गया जाने के लिए। आपको वजह मैंने बता ही दी है। ये हम बाहर निकल आए सीधा और ये रोड आपको ले जाएगी चौक की तरफ। लेफ़्ट साइड पे गेट, rumi darwaza. और ये हम बाहर आ गए। यहाँ पे आप साइड में अपनी गाड़ी लगाइए और आराम से घूमिए। तो ये हमने पार्क का पूरा एरिया कवर किया और हम हम चलते हैं अपने घर की तरफ। अगली वीडियो में आपसे मिलूँगा एक इंटरेस्टिंग जगह को लेके और ये हम रूमी दरवाज़े के थ्रू ही निकलेंगे। तो आइए चलते हैं, आपको एक और चीज़ इंटरेस्टिंग दिखाता हूँ नेक्स्ट व्लॉग में या आने वाले व्लॉग्स में, उसको भी मैं ज़रूर कवर करूँगा। तो ये rumi darwaza बेहद ही ख़ास इमारत है पुराने लखनऊ की और ये लखनऊ को एक तरह से रिप्रेजेंट भी करती है। हमारे दाहिने हाथ पे यानी राइट हैंड पे बड़ा इमामबाड़ा है और इसके अंदर है भूल भुलैया, द फेमस भूल भुलैया। तो मेरा नाम है शैलेंद्र और मेरे चैनल का नाम है मर्जी से VLOGGER. बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका मेरे से जुड़ने के लिए। मेरी इस वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिएगा, लाइक शेयर और चैनल को करिए सब्सक्राइब। मैं मिलता हूँ जल्द ही आपसे एक नए व्लॉग में। तब तक आप रखें अपना ख्याल और अपनों का ख्याल। तब तक के लिए शुभ रात्रि।